केदारनाथ का पूरा इलाका बायर डाइवर्सिटी के लिए भी जाना जाता है लेकिन आज यहां सिर्फ इंसानी और मशीनी शोर है शोर के चलते यहां के पर्यावरन और एको सिस्टम पर बेहत खराव प्रभाव पढ़ रहा है केदारनाथ पहुचे गोन्यू संबादाता रमन ममगई ने पूरे मामले को लेकर तीर्थ पुरोहित श्रिन्वाश पोष्टी से बात की अज प्रेट में एक हेलिकॉप्टर यहां घाठी में लेंड करता है यह समेदनशील हिमालाय है और यह जो है इलाका है सरक्षेत मनशेत्र में भी आता है उस समय पहले की बात करें तो इन आस पास के पहाड़ों में मोनाल नजर आते थे मोनाल जो की उत्राखंट का राजिब अब अक्षी भी है इरन नजर आते थे और अब इस्पानिय रूप का कहना है जो की प्रयारवान में उनका कहना है कि अब वो इस घड़ी में निकने बंद हो गए है स्टेट पक्षी है मोनाल वो जुन्री के जुन्री रूप में आते थे लेकिन आज सब गायब होती नहीं एक तरब हमारा इन हिमार्यों में रहनी वाले जो पक्षिया है जिनका कि हमके स्रक्ष्ण करना चाहे था है तो जाया सब्सक्राइब हो चुकि लिए सब्सक्राइब अब तक उनको दून लिकी कोई कोशी दिए बड़ा सवेधन शील है इसलिए इसे धान के रूप मानेता भी मिली है और यह माना जाता है कि यह मंदिर है विसके आज पास की प्रश्वित है उच्छित रखिए उसके प्रयावरान को समझे आज कर यह है अज पर नजर आते है लेकिन पूप सुरत मोनाल पक्षी नजर नहीं आते हैं गेजार मंदिर से अमन अमगाई गो नीश किया है